नमस्कार, मैं advocate vikas yadav एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका। यार आप जो रिस्पॉन्स दे रहे हो ना, खतरनाक रिस्पॉन्स दे रहे हो, मज़ा आ गया यार देख के। पता है आज से एक हफ्ते पहले मेरे 100 सब्सक्राइबर थे, आपने यार देखते देखते 800 तक पहुंचा दिए और क्या ग्रोथ दे रहे हो, वाह भाई वाह। उस टाइम मेरे 7 से 8 हज़ार व्यूज़ थे, अब चैनल पे 45,000 व्यूज़ जाने को हो रहे हैं। तो भाई सैल्यूट है आप सबको, बढ़िया काम कर रहे हो आप। देखिए तीन कंफ्यूजन मार्केट में चल रहे हैं, हर एक बच्चा लगभग पूछ रहा है मेरे से व्हाट्सअप करके कि सर bare act कौन से लेके जाएं, कमेंट्री वाले लेके जा सकते हैं नहीं यूनिवर्सल वाले। देखिए इस साल जो आपका AIBE exam हो रहा है ना, थोड़ा सा पैटर्न चेंज है। पहले 40 नंबर मिनिमम चाहिए होते थे, इस बार 45 नंबर चाहिए जनरल और ओबीसी को। पहले एससी एसटी को 35 चाहिए होते थे, इस बार इसको 40 चाहिए। तो देखिए थोड़ा सा बीसीआई स्ट्रिक्ट हो सकता है ना, मैं पक्का श्योर हूँ ना जो आपको मार्केट में कोई बता रहा है कि भाई कमेंट्री वाले bare act ले जाओ कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आपके पास विदाउट कमेंट्री के नहीं है। तो देखिए मैं इस बारे में आपको कोई ये नहीं कह सकता श्योरिटी के साथ कि भाई आपको अलाउ किया जाएगा या नहीं, क्योंकि आपके admit card में साफ साफ लिखा हुआ है कि bare act without notes और कमेंट्री वाले ही आपको एग्जामिनेशन हॉल में अलाउ किए जाएंगे। तो आप अपने रिस्क पे लेके जाओगे तो भाई अलग बात है। मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि यार 14 से 1500 रुपये का आप ले लो यार, ठीक है, क्योंकि मान लो अगर आपको डिसअलाउ कर देते हैं तो यार अगले साल आप फिर से फॉर्म भरोगे, 4000 का फॉर्म भरोगे, फिर से एग्जाम देने जाओगे, थोड़ा भागा दौड़ी करोगे, दिमाग में टेंशन पालोगे। इससे अच्छा भाई अपना ले लो, 1400-1500 रुपये खर्च कर लो, अपना टेंशन फ्री होकर एग्जाम देना। तो मेरे अकॉर्डिंग आपको ले लेना चाहिए, 1400-1500 रुपये की अच्छी इन्वेस्टमेंट है, घाटे का सौदा नहीं है, ठीक है। दूसरा डाउट ये बच्चों के दिमाग में घूम रहा है कि भाई खाली प्रीवियस ईयर सफिशिएंट है या नहीं। देखिए जो AIBE का एग्जाम है उसके अंदर देखिए 15 से 20 क्वेश्चन तो हार्ड आएंगे ही आएंगे, क्योंकि हर एक एग्जाम में प्रीवियस ईयर में मैंने देखा है कि 15 से 20 क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन आए हैं जो आपने डीप में पढ़ा है तो आप कर पाओगे, और bare act में भी ढूंढने में आपको दिक्कत आएगी। तो 15 से 20 क्वेश्चन हम छोड़ सकते हैं, बाकी हमारा टारगेट ही रहेगा कि 70 से 80 क्वेश्चन हम जैसे तैसे करके ढूंढ ढांड के हम कर दें, क्योंकि हमें अपनी कट ऑफ क्लियर करनी है। तो इसलिए आप थोड़ा निश्चिंत ये मतलब सोचिए कि खाली भाई हम प्रीवियस ईयर करके जा रहे हैं तो हमारा एग्जाम नहीं निकलेगा, ऐसा कुछ नहीं है, बड़ी आसानी से एग्जाम निकल जाएगा। प्रीवियस ईयर कर लो, क्योंकि भाई आपको और भी काम होते हैं, आप अपनी प्रैक्टिस भी तो कर रहे हो साथ के साथ। और ये कोई एग्जाम ऐसा नहीं है कि अगर नहीं क्लियर हुआ तो फिर आप प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, 2 साल तक तो कर ही सकते हो, ठीक है। तो इतनी सिरदर्दी लेने की कोई जरूरत है नहीं। थर्ड डाउट ये है कि भाई कितने घंटे मिलेंगे। देखिए admit card में 3 घंटे दे रखे हैं, लेकिन मार्केट में कुछ लोग हैं जो सीनियर्स हैं जो कह रहे हैं 3.5 घंटे मिलेंगे। पहले ऐसा होता था, लेकिन इस बार मैं फिर से आपको बता रहा हूँ AIBE स्ट्रिक्ट हो सकता है, बीसीआई स्ट्रिक्ट हो सकता है, क्योंकि भाई इस एग्जाम को कंडक्ट नहीं करवाने की भी मांग चल रही थी कि भाई किस लिए करा रहे हो आप ये एग्जाम, ठीक है, बिना बात का एक प्रकार का प्रोसीजर ही है जो नहीं करवाना चाहिए। तो शायद इस बार बीसीआई थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हो सकता है, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखना इस चीज़ का कि अपने bare act without notes वाले लेके जाना, और आप प्रीवियस ईयर एक्यूरेट कहीं से भी पढ़ो, बुक से पढ़ो, नेट से पढ़ो, या फिर किसी की वीडियो देख के पढ़ो, या फिर मेरी प्लेलिस्ट देख के पढ़ो, वो आपकी इच्छा है, जहाँ से आपको अच्छा लगता है वहाँ से पढ़ो, लेकिन प्रीवियस ईयर जरूर करके जाना। और 3 घंटे का टाइम मिलेगा आपको, ठीक है, इन चीज़ का ध्यान रखना। अब कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है वो आप एग्जाम वाले दिन हमेशा ध्यान रखना कि आपसे मिस ना हो, तो मैं आपको और बता देता हूँ वो।
देखिए, सबसे पहले आप अपना admit card प्रिंट आउट निकलवा लेना और उसका आप गवर्नमेंट आईडी के साथ आप एंट्री हो पाएगी, तो एक अपनी गवर्नमेंट आईडी साथ लेके जाना, एक ब्लू या ब्लैक बॉल पेन लेके जाना, आपका बॉल पेन ही यूज होगा, ठीक है, ब्लू या ब्लैक में से आप लेके जा सकते हो। एग्जाम एंट्री साढ़े आठ से लेके सवा दस बजे तक अलाउड है, दस बजे आपका एग्जाम शुरू हो जाएगा, पंद्रह मिनट तक आपको छूट दी गई है कि भैया आप लेट आना चाहो तो आ सकते हो, आपका ही टाइम डिडक्ट होगा, ठीक है, इसलिए जल्दी पहुंचने की कोशिश करना। bare act मैंने आपको बता दिया कि भाई बार बार बता रहा हूँ, रिस्क मत लो मत लो मत लो, आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है, बाकी अलाउ भी कर देंगे, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग भाई आप ले लो, ठीक है, विदाउट कमेंट्री वाले ले लो, अच्छी इन्वेस्टमेंट है। Mobile phones, laptop, smart watch आपको अलाउ नहीं है, आप अपनी नॉर्मल वॉच पहन सकते हो, वो आपको अलाउ है। और सबका पेपर साथ में छूटेगा, कोई ये नहीं कि भाई जी मैंने पहले कर दिया मेरे को जी पहले भेज दो, ऐसा नहीं, सबको साथ में पेपर खत्म होगा तभी जाने दिया जाएगा। और omr sheet का ध्यान रखना, omr sheet पे रोल नंबर बड़े ध्यान से भरना, क्वेश्चन कोड बड़े ध्यान से भरना, चार कोड आते हैं ए बी सी डी, ठीक है। अपना जो लैंग्वेज आपने चूज करी है AIBE देने की, हिंदी, कन्नड़ वन्नड़ जो भी आपने यूज़ किया है, तो अपनी लैंग्वेज अपने पर्टिकुलर ढंग से फील करना, वरना आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, ठीक है। जो भी मेहनत करिए बिना बात के आपके पैसे वेस्ट हो जाएंगे, इसीलिए बड़ी ध्यान से ये चीज़ फील करना, ये चीज़ में गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, बड़े ध्यान से देख देख के गोले भरना, ठीक है, बार बार दोबारा में आपको omr sheet नहीं मिलेगी। और जो हमारे डिसेबल्ड बहन भाई हैं उनका ध्यान रखना कि भाई आप जो स्क्राइब लेके जाओगे आपको खुद से लेके जाना है, एग्जामिनेशन आपको प्रोवाइड नहीं करेगा वहाँ पे। और जो आप लेके जाओगे वो पर्सन या तो टेंथ ट्वेल्थ तक के क्लास में होना चाहिए, उस, उसका एक एलिजिबिलिटी ये है कि वो ह्यूमैनिटी साइड या लीगल स्टडी साइड से नहीं होना चाहिए, वो एक साइंस का बच्चा होगा, कॉमर्स का बच्चा होगा तो चलेगा, ह्यूमैनिटी का बच्चा नहीं होना चाहिए। और उसके साथ आप उसको जो स्कूल का I card है उसका वो भी आपको ले जाना कंपलसरी है, और उसका आधार कार्ड भी ले जाना कंपलसरी, और खुद का यानी आप जो एग्जाम दे रहे हो अपना भी कैंडिडेट का आपकी गवर्नमेंट आईडी और अपना admit card साथ में लेके जाना कंपलसरी है। तो लगभग सारे डाउट क्लियर हो गए, क्योंकि काफ़ी बच्चों के डाउट थे तो मैंने सोचा एक वीडियो बना के बता दूं। आप बहुत अच्छा मतलब पढ़ रहे हो, अपना मन लगा के पढ़ो, दो दिन की बात है, उसके बाद आप अपना आराम से जो काम करते आ रहे हो, जो भी आपका टारगेट है, जुडिशरी, एडवोकेसी, जो भी आप करते आ रहे हो लाइफ में, वो अपना फिर से कंटिन्यू कर देना। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, देश का ख्याल रखिए। जय हिंद।